नमस्कार दोस्तों, स्वागत है नई वीडियो में। Question number 121 LeetCode, best time to buy and sell stock. Easy level का क्वेश्चन है ये, बेसिकली अरेज कैटेगरी का क्वेश्चन है। पूछा जा चुका है Amazon, Microsoft, Facebook, Apple, Google, आप देख सकते हैं बड़ी बड़ी कंपनीज में पूछा जा चुका है। शुरू करते हैं। Best time to buy and sell stock. तो क्वेश्चन में आपके पास एक इंटीजर अरे है जिसमें स्टॉक के प्राइस दिए हैं और हर दिन ये स्टॉक के प्राइस चेंज हो रहे हैं। ये प्राइस एक सिंगल स्टॉक के हैं। फॉर एग्जांपल आप रिलायंस जियो मान सकते हैं। तो आप देख सकते हैं पहले दिन प्राइस सात रुपए है, उसके अगले दिन एक रुपए हो गया, उसके अगले दिन पांच रुपए हो गया। तो हर दिन स्टॉक के प्राइस चेंज हो रहे हैं। तो आपको करना क्या है, आपको स्टॉक को बाय करना है और सेल करना है। फॉर एग्जाम्पल आप एक रुपए में खरीद सकते हैं और एक दिन छोड़ के आप तीन रुपए में सेल कर सकते हैं, तो आपको दो रुपए का प्रॉफिट हो गया। और भी आप क्या कर सकते हैं, आप एक रुपए में खरीद सकते हैं और आप पांच रुपए में सेल कर सकते हैं, तो आपको चार रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो बेसिकली किसी भी एक दिन आपको खरीदना है किसी एक दिन, और फिर उसके बाद आप सेल कर सकते हैं। सेम डे आप बाय सेल नहीं कर सकते, ऑब्वियसली आपको पहले खरीदना पड़ेगा और उसके बाद किसी दिन आपको सेल करना पड़ेगा और आपको मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है। और एक कंडीशन क्या है कि आपको एक सिंगल ट्रांजैक्शन करना है और आपको मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है। अगर हम इस वाले टेस्ट केस में एग्जांपल देखें, अगर आप एक रुपए का खरीदें और आप छह रुपए का बेचें तो एक सिंगल ट्रांजैक्शन हो गया और इसमें आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेगा पांच रुपए का। तो ये हमारा क्वेश्चन है, कोई भी एक ट्रांजैक्शन करना है और मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है। तो शुरू करते हैं। इंट्यूशन क्या होगी? इंट्यूशन सिंपल है और उससे पहले मैं आपको एक टेस्ट केस दिखाना चाहूंगा। अगर आपका कुछ इस तरह के आपके स्टॉक के प्राइस हैं जो डिसेंडिंग ऑर्डर में है, ऑब्वियसली आप कभी भी बाय करेंगे उसके बाद प्राइस ड्रॉप होता जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने छह रुपए में खरीदा, कभी भी उसके बाद प्राइस बढ़ नहीं रहा है, तो आपका प्राइस हर दिन ड्रॉप हो रहा है, तो इस केस में प्रॉफिट माइनस में आ रहा है, माइनस फोर आ रहा है। तो इस केस में आप जीरो रिटर्न कर सकते हैं। हमें नेगेटिव में रिटर्न नहीं करना, तो हम जीरो रिटर्न कर देंगे कि कोई प्रॉफिट हमने नहीं करा और कोई ट्रांजैक्शन हमने नहीं करा। तो इंट्यूशन सिंपल है, मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है, तो क्यों ना हम ये काम कर सकते हैं कि buy on the lowest price, सबसे सस्ता खरीदें और सबसे महंगा बेचें, तो आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। कोई भी एक दिन हम देखें कि सबसे लोवेस्ट प्राइस किस दिन था और हम देखें सबसे हाईएस्ट प्राइस उसके बाद कब आपको मिल रहा है।
तो इसकी अप्रोच एक बार डिस्कस करते हैं, किस तरीके से इस प्रॉब्लम को आप अप्रोच कर सकते हैं। इंट्यूशन थोड़ा बहुत हमें समझ आ रहा है, तो एक बार इसको ड्राई रन करके देखते हैं अप्रोच। तो अप्रोच है कि डे वन पे आपका प्राइस है सात रुपए, तो करंट प्राइस आपका सात रुपए है और अभी तक आपको जो लोवेस्ट प्राइस मिला था वो भी आपका सात रुपए है। तो अगर आप ट्रांजैक्शन करते भी हैं सेम डे, वैसे भी आप नहीं कर सकते, तो प्रॉफिट आपका जीरो आएगा। अब आप नेक्स्ट डे जाते हैं, नेक्स्ट डे आपका जो करंट प्राइस स्टॉक का है वो एक रुपए है और जो अभी तक आपको मिनिमम मिला है वो भी एक रुपए मिला है। तो अगर आप करंट प्राइस से मिनिमम माइनस करें तो अभी तक प्रॉफिट आपका जीरो ही रहेगा। अब नेक्स्ट डे पे जाते हैं, नेक्स्ट डे स्टॉक का प्राइस पांच रुपए है। अब आप देखेंगे कि अभी तक मुझे पहले कोई मिनिमम प्राइस मिला था, तो आप देखेंगे एक रुपए आपको एक मिनिमम प्राइस पहले मिल चुका है। तो यहां पर अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो फाइव माइनस वन आपका फोर हो जाएगा। तो अभी तक जो मैक्सिमम प्रॉफिट है आपका वो चार रुपए का है। आगे बढ़ते हैं, करंट प्राइस आपका स्टॉक का तीन रुपए है, उससे पहले आपको मिनिमम आज तक आपको एक ही रुपए मिला था। तो अगर यहां ट्रांजैक्शन करते हैं इस पॉइंट पे तो आपका प्रॉफिट दो रुपए होगा। आगे बढ़ते हैं, करंट प्राइस छह रुपए है, मिनिमम एक रुपए था। यहां पर आप ट्रांजैक्शन करें तो इस ट्रांजैक्शन पे पांच रुपए मिलेगा और आप सेव करके रख सकते हैं कि अभी तक का हाईएस्ट ही है। ट्रांजैक्शन एक ही करना है लेकिन चेक हमें सारे करने पड़ेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं, करंट प्राइस चार रुपए है, मिनिमम अभी तक आपको एक रुपए मिला था, प्रॉफिट आपका तीन रुपए हो गया, लेकिन ये मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं है, इससे पहले मैक्सिमम पांच रुपए मिल चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को अप्रोच कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, हमने हर नंबर को एक एक बार प्रोसेस किया, time complexity big of N हो जाएगी। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हमने कोई एक्स्ट्रा स्पेस यूज नहीं करी है, तो हम कांस्टेंट स्पेस में अपना सारा वर्क कर रहे हैं। तो अब इसका एक बार कोड देखते हैं कि कोड में हम इसको कैसे लिख सकते हैं। कोड कैसे करेंगे, तो बेसिकली सबसे पहले हमें कुछ कंडीशंस हैंडल करनी है। फॉर एग्जांपल अगर आपका जो इंटीजर अरे है वो एम्प्टी है, आपको कोई भी स्टॉक के प्राइस नहीं दिए गए हैं, तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, आप प्रॉफिट को जीरो रिटर्न कर सकते हैं। ये कोड मैं जावा में कर रहा हूँ, अगर आप सी में भी करते हैं तो आप अप्रोच समझ के सिमिलर कोड कर सकते हैं। कुछ वेरिएबल्स हमें बनाने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमें प्रॉफिट चाहिए जो स्टार्टिंग में जीरो रहेगा और ये इससे कम नहीं होगा। अगर नेगेटिव में भी प्रॉफिट आता है तो अब भी आप जीरो रिटर्न करेंगे। और इस केस में हम क्या करेंगे, सबसे लास्ट में हम प्रॉफिट को एक बार रिटर्न कर देते हैं कि हम जो भी कैलकुलेट करेंगे वो रिटर्न भी करना है। और हमें एक वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी जो मिनिमम होगा। हमें हर पॉइंट पे देखना है कि अभी तक कौन सा, किस दिन हमारा स्टॉक मिनिमम था। तो मिनिमम को मैं जो इंटीजर अरे का जो पहला एलिमेंट है उससे डिफाइन कर देता हूँ, क्योंकि उन्हीं में से कोई एक एलिमेंट मिनिमम होगा और स्टार्ट हमें करना है, तो मिनिमम हमारा पहला एलिमेंट अभी बन सकता है। अब हमें सारे दिन के स्टॉक प्राइस को एक एक करके प्रोसेस करना है, तो कुछ इस तरीके से हम कोड में लिख सकते हैं।
ये हमारे स्टॉक के स्टॉक प्राइस में लिख देता हूँ, हर दिन का स्टॉक प्राइस होगा। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें हर दिन पे देखना है कि कैलकुलेट करते चलना है कि कि मिनिमम वाला प्राइस कौन सा है, उस वाले दिन हमने मिनिमम अचीव करा है या नहीं करा है। तो हर हर स्टॉक को आपको मिनिमम से कंपेयर करते तो चलना ही है कि किस दिन आपको मिनिमम मिला था। तो सिंपल आप ऐसे लिख सकते हैं, आप मिनिमम से कंपेयर करेंगे हर दिन के स्टॉक प्राइस को, क्योंकि हमें मिनिमम कैलकुलेट करते चलना है। और प्रॉफिट आपका कैसे निकलेगा, प्रॉफिट होगा आपका जो करंट प्राइस है, जो भी आपका करंट स्टॉक का प्राइस है, उसमें आप मिनिमम माइनस करेंगे। हर दिन आप मिनिमम से माइनस करेंगे करंट प्राइस को, तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा। और प्रॉफिट आपको क्या करना है, आपको मैक्स प्रॉफिट भी निकालना है। तो बेसिकली प्रॉफिट को आपको कंपेयर भी करते चलना है कि कब आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिला है। तो एक मैक्स वेरिएबल बना देते हैं कि मैक्स प्रॉफिट आपको कब मिला है, और यहाँ पर मैं मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल लेता हूँ। तो मैक्सिमम प्रॉफिट क्या होगा कि हर बार प्रॉफिट आएगा उसको आपको मैक्सिमम से कंपेयर करना है कौन से दिन आपको मैक्सिमम मिला था। तो लास्ट में प्रॉफिट रिटर्न नहीं करते, मैक्स प्रॉफिट रिटर्न कर देते हैं। तो ये कोड हमारा बेसिकली कंप्लीट हो चुका है। एक बार जल्दी से इसको कंपाइल करके देख लेते हैं कि कुछ गलती ना हुई हो। आ, यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है मिनिमम, यहाँ मैंने दोबारा मिनिमम को डिक्लेयर कर दिया जो नहीं करना था। एक बार और कंपाइल कर लेते हैं और एक बार जल्दी से इसको सबमिट करके भी देख लेते हैं। तो कोड हमारा बेसिकली सक्सेसफुली सबमिट भी हो रहा है। बहुत ही सिंपल अप्रोच थी और ये बाय एंड सेल स्टॉक की जो सीरीज है उसका पहला क्वेश्चन था। आगे जितने क्वेश्चंस हैं उनमें भी मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ। इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.